आज हम बात करेंगे कि क्वारंटीन की दिनों में प्रेगनेंट लेडीज को क्या एक्स्ट्रा प्रेकॉशन्स लेने चाहिए सबसे पहले उनको वही सब फॉलो करना चाहिए जो सब को बोला जा रहा है कि अपने हाथों को अच्छे से सोप से बार बार दोना चाहिए हाथ को फेस पे टच नहीं करना चाहिए सोशल डिस्टंसिंग फॉलो करनी चाहिए और घर से बाहर निकले तो मास्क पहन के निकले बाहर का खाना ना खाएं कुछ भी जो खाते हैं उसको अच्छे से धो के पका कर ही खाएं प्रेगनेंट लेडीज थोड़ी जादा वालनरिबल होती हैं तो कैच इंफेक्शन इसलिए उनके लिए जरूरी है कि थोड़ा सा इम्म्यूनिटी इंप्रूफ करने वाले चीजों को भी कंजियों करें जैसे कि हल्दी वाला दूद या वाइटमिन सी की टाबलेट्स या फिर आमला या जिंजर और बहुत जादा लिक्विद्स लें जो वार्म लिक्विद्स हों गरम-गरम लिक्विद्स को जादा यूज करें इसके अलावा प्रेगनेंसी में हम ये भी कहते हैं कि आप प्रॉपरली अपना डायेट का खयाल रखें चार या पांच हेल्पिंग्स फूट्स या वेजेटिबल्स खाएं प्रोटीन इंटेक को बढ़ाएं और डायेट में जादा मीठा या मैदा या ओईली चीजे ना खाएं क्योंकि घर पे बैठने से वैसे ही वेट गेन होने का चांस जादा होता है और प्रेगनेंसी में कोशिश करें कि एक महीने में एक या दो किलो से जादा वेट ना बढ़ाएं ये भी ज़रूरी है कि थोड़ा बहुत एक्सराइस करते रहें खुद को फिट रगना प्रेगनेंसी के लिए इंपोर्टन है नहीं तो कुछ बिमारियां आ सकती है जैसे की जेस्टेशनल डाइबेटीज और तो इसलिए उनको थोड़ा बट वाक करना चाहिए चाहिए अपने बैलकनी में या घर के अंदर या घर के गार्डन में बालंस नहीं लूज होता वो करते रहना चाहिए इसके अलावा एक बहुत इंपोर्टन चीज है कि क्योंकि आजकल के डिफिकल्ट टाइम में बहुत स्ट्रेस्ट है सब लोग और स्ट्रेस से प्रेगनेंसी पे बुरा असर पड़ सकता है तो थोड़ा सा माइंफुलनेस य में में मेडिटेशन और माइंफुलनेस को दे और ओल इस ओनलाइन थिंग्स के लिमिटे तो सम पर्टिकुलर ताइम इस दौरान हम रेगुलर हॉस्पिटल विजिस को डिसकारज कर रहे हैं पर फिर भी आप अपने दॉक्टर से टच में रहें जो जरूरी टेस्ट और अर अगर आपको फीवर या खासी या ब्रेचलेस्नेस हो तो प्लीज अपने दॉक्टर को इंफॉर्ब करें आपको यहावगी फ्रेगननसी और बीसेफ गॉड ब्लेस्ट थांक यू